So hello and welcome back to Physicher. आज हमें हमारा नया चैप्टर चालू करना है, that is magnetic effect of electric current. और ये हमारा ऑलमोस्ट या फिर ऐसा समझ लो लास्ट चैप्टर है फिजिक्स का, साइंस का, क्लास टेंथ का, ठीक है। सो, बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं magnetic effect of electric current. अब नाम से आपको ये लग रहा होगा कि ये Electric Current से या फिर पिछले वाले चैप्टर electricity से रिलेटेड है। है बिल्कुल है, लेकिन थोड़ा सा अलग है। और खुशखबरी की बात ये है कि इस चैप्टर में आपके पास में एक भी न्यूमेरिकल नहीं है। मुबारक हो, आपके पास में इस चैप्टर में एक भी न्यूमेरिकल नहीं है, लेकिन एक्सपेरिमेंट बहुत सारे एक्सपेरिमेंट मैं करवाऊँगा आपको, सारी चीजें एक रियल लाइफ में सारी चीजें करके देखेंगे, ठीक है। So magnetic effect of electric current नाम है हमारे पास में इस चैप्टर का। और पिछले चैप्टर में electricity वाले में हमारे पास में एक, एक और टॉपिक था छोटा सा, जो कि था heating effect of electric current. अब इफेक्ट तो है मेरे पास में Electric Current का, लेकिन इस बार मैग्नेटिक इफेक्ट और पूरा का पूरा चैप्टर दे दिया मैग्नेटिक इफेक्ट के नाम का, है ना। तो इसका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल होगा या फिर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता होगा, है ना। सो इंपॉर्टेंट रोल है, अगर नहीं होता ना इसका रोल कुछ, तो ये लाइट नहीं चल रही होती, आप मेरी वीडियो नहीं देख पा रहे होते, आप पढ़ नहीं पा रहे होते, लाइट मतलब अभी आप अगर आप रात को देख रहे हो तो लाइट नहीं आ रही होती। तो मैग्नेटिक इफेक्ट का बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल है, है ना। मैग्नेटिक इफेक्ट नहीं होता तो आपके फ़ोन काम नहीं करते, आपके लैपटॉप काम नहीं करते, आपके टीवी काम नहीं करती, कुछ काम नहीं करता अगर मैग्नेटिक इफेक्ट नहीं होता तो, ठीक है। सो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। ये ब्लैक वाला टी शर्ट इसलिए पहन रखा है क्योंकि रेड वाला गंदा हो रखा है, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं हमारे magnetic effect of electric current. अब नाम से तो हमें समझ में आ गया कि एक इफेक्ट है Magnetism वाला जो Electric Current शो करेगा। अभी मैग्नेटिक इफेक्ट क्या होता है वो पढ़ना पड़ेगा हमें, ताकि हम electricity का मैग्नेटिक इफेक्ट समझ पाएँगे, है ना। अब पहले हम मैग्नेटिक इफेक्ट तो पढ़ेंगे, फिर हम, अ, अ, electricity वाला मैग्नेटिक इफेक्ट पढ़ पाएँगे, है ना। तो पहले मैग्नेटिक इफेक्ट पढ़ते हैं कि मैग्नेटिक इफेक्ट क्या होगा या फिर क्या होता है। पहले हम सिंपल पिज्जा खाएँगे, फिर हम पिज्जाज की वैरायटी पे जाएँगे, है ना। सो डायरेक्टली हम पिज्जाज की वैरायटी पे नहीं जा सकते, पहले सिंपल पिज्जा ट्राई तो करना पड़ेगा ना कि कैसा होता है। तो पहले हम पिज्जा को ट्राई करते हैं कि मैग्नेटिक इफेक्ट एक्चुअल में होता क्या है और मैग्नेटिक इफेक्ट, अ, आया कहाँ से या फिर होता क्या है ये, है ना। सो स्टार्ट करते हैं। ये इंट्रोडक्टरी लेक्चर ही होगा, इसमें ज़्यादा कुछ होगा नहीं। अ, अगले लेक्चर से हम पूरा चैप्टर या फिर, अ, जो मेन मेन टॉपिक्स है वो स्टार्ट करेंगे। Chapter nine. So chapter nine, magnetic effect of electric current. अब ये मैग्नेटिक इफेक्ट क्या होता है वो समझो पहले। सबसे पहले तो मेरे पास में एक टॉपिक आता है वो है Magnetism. देखो पिछले चैप्टर में मेरे पास में एक हीटिंग इफेक्ट था, इधर मेरे पास में मैग्नेटिक इफेक्ट है। मैं आपको रिलेट करके बताता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आएगा, है ना। सो मैग्नेटिक इफेक्ट और हीटिंग इफेक्ट, देखो हीटिंग इफेक्ट क्या था कि electricity का या फिर Electric Current का एक इफेक्ट मेरे को दिख रहा था या फिर महसूस हो रहा था, जो कि मुझे हीट की फॉर्म में या फिर जो एनर्जी प्रोड्यूस कर रहा था वो मेरे को हीट की फॉर्म में फील हो रही थी, मैं उसको महसूस कर पा रहा था या फिर देख भी पा रहा था कहीं कहीं पे, है ना, लाइट एनर्जी की फॉर्म में भी देख पा रहा था। तो हीट एनर्जी या फिर एक इफेक्ट, ये जो इफेक्ट था वो मेरे को सिग्निफिकेंस, उसका सिग्निफिकेंस कैसे समझ में आया, फील होके या फिर मेरे को दिखा उसका इफेक्ट, है ना। अब मैग्नेटिक इफेक्ट भी एक तरीके का इफेक्ट है, लेकिन वो मेरे को कैसे दिखेगा वो देखो, उसकी एनर्जी या फिर वो जो भी इफेक्ट या फिर उसका जो सिग्निफिकेंस है वो कैसे दिखेगा वो देखो। सबसे पहले तो ये जो मैग्नेटिक, मैग्नेटिक इफेक्ट है वो क्या करेगा, या फिर जो भी मैग्नेटिक मटेरियल है वो क्या करेंगे, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे और रिपेल करेंगे, ठीक है। दो तरीके के इफेक्ट मेरे पास में शो हो गए अगर मैग्नेटिक इफेक्ट वो बॉडी शो करती है तो, ठीक है। दो तरीके के इफेक्ट क्या है, इलेक्ट, अट्रैक्शन और रिपल्शन। तो मतलब फोर्स एग्जर्ट करेंगे एक दूसरे के ऊपर। सो इफेक्ट मेरे को किस फॉर्म में फील होगा, एक तरीके के फोर्स की फॉर्म में, है ना। सो ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे या फिर रिपेल करेंगे। तो मैग्नेटिक मटेरियल्स किस तरीके का इफेक्ट या फिर किस तरीके का सिग्निफिकेंस शो करते हैं, वो आपस में अट्रैक्शन करते हैं या फिर आपस में अट्रैक्ट करते हैं या फिर आपस में रिपेल करते हैं। अब ये रिपल्शन और अट्रैक्शन किन किन चीजों पर डिपेंड करेगा वो देखो, ठीक है। सबसे पहले तो मैं आपको मटेरियल बता देता हूँ कि किस बेसिस पे मैग्नेटिक इफेक्ट के किस बेसिस पे या फिर मैग्नेटिक इफेक्ट के बेसिस पे मैंने मटेरियल्स को किन किन चीजों में डिवाइड कर रखा है। मैंने electricity में भी डिवाइड किया था ना, insulators, conductor, super conductor, semi conductors, ये सारे मैंने डिवीजन किए थे उनके काम के बेसिस पे या फिर उनके बिहेवियर के बेसिस पे। इंसुलेटर्स जो electricity कंडक्ट नहीं करते, कंडक्टर्स जो कंडक्ट करते हैं, सुपर कंडक्टर्स तो बहुत अच्छे से करते हैं, सेमी कंडक्टर्स जो कुछ कुछ कंडीशंस में अच्छे से करते हैं, है ना। सो, इधर भी मेरे पास में तीन तरीके से डिविजन है। देखो कैसे डिविजन है, Magnetism या फिर मैग्नेटिक मटेरियल, जो भी Magnetism शो करते हैं, मैग्नेटिक मटेरियल मेरे पास में तीन कैटेगरीज में डिवाइडेड है। अब ये आपको याद करने की कोई जरूरत नहीं, मैं आपको इन्फॉर्मेशन के लिए बता रहा हूँ सिर्फ, है ना। सो, सबसे पहला है मेरे पास में फेरोमैग्नेटिक, दूसरा है मेरे पास में पैरामैग्नेटिक और तीसरा है मेरे पास में डायामैग्नेटिक।
फेरोमैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक और डायमैग्नेटिक। अब तीन तरीके के मटेरियल है। ये वाला ऐसा मान लो कि कंडक्टर्स है electricity वाला, और ये वाला मान लो सेमीकंडक्टर्स है, और ये वाला मान लो इंसुलेटर्स है। वो तो करते ही है मैग्नेटिक, मैग्नेटिक इफेक्ट शो, ये वाला आ, मतलब थोड़ा बहुत करता है और ये वाला बिल्कुल भी नहीं करता है, है ना। सो, ऐसे मेरे पास में डिवीजन है मैग्नेटिक मटेरियल के या फिर जो मैग्नेटिज्म शो करते हैं। अब ये मैग्नेटिज्म मेरे को किस किस तरीके से, तरीके से शो होगा वो देखना है ना। मेरे पास में कोई मैग्नेटिक मटेरियल है, मान लो फेरोमैग्नेटिक ही है ना, मान लो मेरे पास में एक मैग्नेटिक मटेरियल है, तो उसका इफेक्ट मैंने बोला कि यहाँ पे मेरे पास में एक मैग्नेटिक मटेरियल था और यहाँ पे मेरे पास में एक मैग्नेटिक मटेरियल था, तो इसने इसके ऊपर फोर्स लगाया, जो भी था अट्रैक्शन का था या फिर रिपल्शन का था, कैसा भी था, उसने उसके ऊपर एक फोर्स एग्जर्ट किया। ठीक है, मैंने मान लिया चलो फोर्स एग्जर्ट किया, लेकिन ये फोर्स जो था इसके ना तो हाथ है ना तो पैर है, तो इसने इसके ऊपर फोर्स कैसे लगा दिया, इसने इसके ऊपर फोर्स कैसे लगा दिया। देखो मेरे पास में मैग्नेटिक मटेरियल या फिर मैग्नेट्स भी है एक्चुअल में, तो मैं आपको बताता हूँ। देखो ये मेरे पास में एक मैग्नेट है, ठीक है, ये मेरे पास में एक मैग्नेट है और ये मेरे पास में एक मैग्नेट है। तो मैं क्या करूंगा कि आ, ऐसा करूंगा कि ये एक दूसरे को रिपेल करेंगे अभी के लिए, है ना। तो ये एक दूसरे को रिपेल करेंगे तो देखना है ना, ये अपने आप गिर गई नीचे। और अट्रैक्शन वाला भी बता रहा हूं मैं, देखना अट्रैक्शन वाला भी बताता हूँ। ये देखो अट्रैक्ट हो गए, है ना, ये अट्रैक्ट हो गए। और रिपल्शन वाला भी बताता हूँ, ये देखना रिपल्शन वाले में ऐसे मैं इसको इसके अट्रैक्ट करना चाहूँ ना तो ये इसको धक्का दे देगा, है ना, धक्का दे दिया। तो ऐसा क्या हुआ इनके बीच में, या फिर ये बिना टच किए भी, बिना टच किए भी एक दूसरे को रिपेल कैसे कर रहे हैं? इनके हाथ पाँव तो है नहीं, तो भैया ना तो इसको पकड़ रहा है ना तो ये इसको पकड़ रहा है, तो बिना पकड़े ये फोर्स एग्जर्ट कैसे कर रहे हैं? तो इसके बेसिस पे थ्योरी आती है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की और मैग्नेटिक फील्ड की, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की। उसके बेसिस में मैं आपको बताता हूँ कि ये नॉर्थ पोल क्या होता है, ये साउथ पोल क्या होता है, ये सारी चीज़ें भी एक्सप्लेन करते हैं। अब इसके इफेक्ट, electricity वाले मैग्नेटिक इफेक्ट पे तो हम बाद में जाएंगे, सबसे पहले हम बेसिक फाउंडेशन पढ़ते हैं कि मैग्नेटिक इफेक्ट कहाँ से आता है और मैग्नेटिक इफेक्ट का सिग्निफिकेंस हम कैसे बता सकते हैं, है ना। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हम डिस्कस करने से पहले आप एक थ्योरी सुनो कि ये मैग्नेटिक इफेक्ट या फिर ये मैग्नेटिक मेरे पास में नॉर्थ पोल और ये जो साउथ पोल होते हैं ना, वो कहाँ से आए, है ना। या फिर आपने सुना भी होगा, आपने अगर स्कूल में भी पढ़ा होगा, अभी तो बहुत end, end of the course या फिर एंड ऑफ द सेशन हो गया, तो आपके ऑब्वियसली आपके स्कूल में ये कोर्स हो गया होगा या फिर ये चैप्टर हो गया होगा। तो ये जो मेरे पास में नॉर्थ पोल और साउथ पोल है, वो आए कहाँ से या फिर इनका नाम कैसे पड़ा, है ना। अब नॉर्थ पोल और साउथ पोल आपको एक और जगह दिखते हैं, वो हमारी है अर्थ, है ना। सो अर्थ पे नॉर्थ पोल और साउथ पोल कहाँ पे दिखते हैं वो मैं आपको बताता हूँ।
यहाँ पे नॉर्थ पोल होता है और यहाँ पे साउथ पोल होता है। चलो भैया ये तो हमें पता है। अच्छा नहीं पता था क्या? <laughs> कोई बात नहीं, नॉर्थ पोल ऊपर और साउथ पोल नीचे, ठीक है। सो अगर मैं, कहाँ गई भैया वो मैग्नेट, हाँ ये एक तरीके की बार मैग्नेट होती है, यहाँ पे, यहाँ पे आपको दिख रही होगी, मैं जूम कर दूंगा तो ये एक तरीके की बार मैग्नेट होती है, है ना। सो बार मैग्नेट को या फिर एक सिंपल सी मैग्नेट को मैंने अगर फ्रीली सस्पेंड किया, है ना, फ्रीली सस्पेंड मतलब उससे नौकरी से नहीं निकाल दिया, उसे जॉब से नहीं निकाल दिया, उसको फ्रीली सस्पेंड किया मतलब कोई एक्सटर्नल फोर्स या फिर कोई ऐसी चीज उसके ऊपर अप्लाई नहीं हो रही, वो एकदम फ्री है, जहां पे जाना चाहती है वहां पे जा सकती है। अगर उसके ऊपर फोर्स अप्लाई होगा तो उस डायरेक्शन में अलाइन हो जाएगी, है ना। तो फ्रीली सस्पेंड करने का क्या मतलब है, मान लो आ, ऐसे सस्पेंड किया, है ना, उसको ऐसे सस्पेंड किया, एक सेकेंड, ठीक है, ऐसे फ्रीली सस्पेंड कर दिया। तो फ्रीली जब सस्पेंड किया इस मैग्नेट को, तब क्या हुआ कि ये नॉर्थ पोल था और ये साउथ पोल था, ठीक है, नॉर्थ पोल था और एक साउथ पोल था। तो मैंने जब ऐसे उसको ऐसे अलाइन किया तो जब ऐसे फ्रीली एकदम स्टेबल स्टेट में जब आई ये बार मैग्नेट या फिर जो भी तरीके की मैग्नेट थी, तो मान लो बार मैग्नेट कुछ होती है ऐसी, ठीक है, बार मैग्नेट कुछ होती है ऐसी, तो इसका ये वाला डायरेक्शन या फिर ये वाला जो आ, हिस्सा था या फिर ये वाला जो फेस था वो पॉइंट किया मान लो इस डायरेक्शन में, ये वाला पॉइंट मान लो इसको मैं रेड से सिंबलाइज करता हूँ, ये रेड वाला फेस इसका नॉर्थ वाली डायरेक्शन में अलाइन किया और ये जो ग्रीन वाला फेस था, ये जो ग्रीन वाला फेस था वो साउथ डायरेक्शन में अलाइन किया। तो कुछ तो नाम देना था, वैसे भी हमारे पास में इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स थे तो उनमें हमें इलेक्ट्रॉन्स को नेगेटिव चार्ज दिया था, प्रोटॉन्स को पॉजिटिव चार्ज दिया था। लेकिन अब इधर वापस पॉजिटिव नेगेटिव का खेल तो कर नहीं सकते, है ना, इधर नेगेटिव मान लिया इधर पॉजिटिव मान लिया, तो वो तो भाई बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाएगा ना, इलेक्ट्रॉन नेगेटिव प्रोटॉन पॉजिटिव, इधर ये वाला नेगेटिव ये वाला पॉजिटिव, तो भाई बार बार एक ही चीज क्यों अप्लाई करें। तो इस वजह से यहाँ पे नॉर्थ और साउथ पोल का खेल हुआ। कैसे हुआ कि यहाँ पे अगर मैंने इस मैग्नेट को ऐसे अलाइन किया फ्रीली, तो जो पोल या फिर जो फेस या फिर जो सिरा या फिर जो एंड नॉर्थ की तरफ अलाइन हुआ उसको मैंने नॉर्थ नाम दिया, नॉर्थ पोल नाम दिया, और जो साउथ की तरफ अलाइन हुआ उसको मैंने साउथ नाम दिया, है ना। तो ऐसा क्या हुआ, है ना, यहाँ पे देखो नॉर्थ, जिधर नॉर्थ गया उधर मैंने नॉर्थ को नॉर्थ पोल नाम दिया और इधर जिधर साउथ गया उसको मैंने साउथ पोल नाम दिया। तो किसी भी मैग्नेट के दो पोल होते हैं, ठीक है, किसी भी मैग्नेट के दो पोल होते हैं, एक होता है नॉर्थ पोल और एक होता है साउथ पोल। अब ये नॉर्थ पोल और ये साउथ पोल कहाँ से आए, यहाँ से आए। जो भी हिस्सा नॉर्थ की तरफ अलाइन होगा उसको मैं नॉर्थ पोल बोलूंगा और जो भी हिस्सा साउथ पोल की तरफ अलाइन होगा उसको मैं बोलूंगा साउथ पोल, ठीक है। यहाँ तक आई बात समझ में। लेकिन अब अलाइन कैसे हुआ, अलाइन कैसे हुआ? इसके ऊपर किसी ने फोर्स लगाया होगा तभी तो अलाइन हुआ होगा ना। अब इस मैंने इसको फ्रीली सस्पेंड किया बार मैग्नेट को, या फिर जो भी तरीके की मैग्नेट थी उसको मैंने ऐसे फ्रीली अलाइन किया, तो वो ऐसे थी, मान लो नॉर्थ पोल उधर था, है ना, तो नॉर्थ पोल उधर जाएगा तो इधर कोई खींचेगा तभी तो जाएगा ना। तो ये गया कैसे, ये गया कैसे? तो मान लो इधर भी एक तरीके का कोई तो पोल होगा या फिर कोई तो ऐसी मैग्नेट रखी होगी तभी तो वो अलाइन हो रहा है ना। तो देखो यहाँ पे मैं आपको दो चीजें बताता हूँ कि इधर भी वही चीज फंडा अप्लाई होता है, लाइक रिपेल ईच अदर और अनलाइक अट्रैक्ट ईच अदर, ठीक है, अनलाइक अट्रैक्ट ईच अदर और लाइक रिपेल ईच अदर। तो मतलब इधर भी पॉजिटिव नेगेटिव का खेल ही है, negative negative repel, positive positive repel, negative positive attract. इधर क्या है, नॉर्थ नॉर्थ रिपेल करेगा, साउथ साउथ रिपेल करेगा और नॉर्थ साउथ अट्रैक्ट करेगा। तो देखो यहाँ पे मेरे पास में इसको हम हॉर्स शू मैग्नेट बोलते हैं और ये मेरे पास में बार मैग्नेट है जिसके नॉर्थ और साउथ पोल, नॉर्थ और साउथ पोल है, इसके भी नॉर्थ और साउथ पोल है। इधर आप कलर से भी डिफाइन करते कर सकते हो, रेड वाला है वो है नॉर्थ और ब्लू वाला साउथ है, इधर रेड वाला नॉर्थ है, इधर ब्लू वाला साउथ है। तो देखो अगर मैं रेड और रेड को मिलाऊँगा तो ये एक दूसरे को रिपेल करेंगे, देखो है ना, रिपेल करिए, अट्रैक्ट नहीं हो रहे, देखो अट्रैक्ट नहीं हो रहे, है ना, अट्रैक्ट नहीं हो रहे। अब मैंने जब इसको इधर साउथ की तरफ अलाइन किया तो ये अट्रैक्ट हो जाएगा, देखना अट्रैक्ट हो गया। तो अब देखो उल्टा किया तो ये वापस रिपेल करने लग गया और इधर किया तो ये अट्रैक्ट हो गया। तो ऑपोजिट वाले पोल अट्रैक्ट करेंगे और जो सेम पोल हो गए वो रिपेल करेंगे। तो मान लो यहाँ पे नॉर्थ पोल था और ये अलाइन भी नॉर्थ पोल में ही हो रहा है, अलाइन भी नॉर्थ पोल में ही हो रहा है, तो इधर भी अगर मैग्नेट रखता मैं तो नॉर्थ वाली होती। तो लेकिन यहाँ पे ऐसा क्या हो रहा है कि ये नॉर्थ नॉर्थ की तरफ ही जा रहा है। भाई हमने अभी पढ़ा ना लाइक वाले रिपेल करेंगे, तो नॉर्थ नॉर्थ की तरफ क्यों जा रहा है, साउथ की तरफ क्यों नहीं जा रहा है? तो ऐसा समझ लो एक तरीके का साइन कन्वेंशन है। जो यह वाला, ये वाला नॉर्थ है ना, वो जो नॉर्थ की तरफ गया वो मान लो ऐसा समझ लो साउथ होता, हमने नॉर्थ नाम दे दिया। और एक और थ्योरी भी ऐसी मान लो कि हमने अर्थ के अंदर एक मैग्नेट घुसा रखी है जो साउथ नॉर्थ डायरेक्शन में है ना, तो नॉर्थ वाला साउथ की तरफ अट्रैक्ट होगा और साउथ वाला नॉर्थ की तरफ अट्रैक्ट होगा। तो ये थियोरीज है जो बताती है या फिर जो हमें सहूलियत देती है या फिर हमें एक दिलासा देती है कि हमारे जो, हमारे जो साइन कन्वेंशंस है वो सही है या फिर हमारे जो साइन कन्वेंशंस है वो एक्यूरेट है, ठीक है। सो यहाँ तक मुझे बार मैग्नेट और नॉर्थ पोल साउथ पोल की थ्योरी समझ में आई। और किसी भी मैग्नेट के दो पोल होते हैं, अभी भी बता रहा हूँ, दो पोल होते हैं, कौन से, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। और अगर मैं इसको बीच में से काट दूं तो ऐसे अलग हो जाएँगे, तो नॉर्थ अलग और साउथ अलग। लेकिन ऐसा होगा क्या, वो देखते हैं, ऐसा होगा या फिर नहीं होगा, ठीक है। सो सो, ये सारी चीजें देखने से पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस और मैग्नेटिक फील्ड का क्या कॉन्सेप्ट होता है। अभी हमने समझा कि फोर्स लगाएगा, फोर्स एग्जर्ट करेगा और वो उस डायरेक्शन में अलाइन हो जाएगी। तो ये अलाइनमेंट या फिर ये जो डायरेक्शन में जा रही है वो कैसे गई, वो हमें बताता है मैग्नेटिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। ठीक है, तो मान लो मेरे पास में ये बार मैग्नेट है, इसे थोड़ा रंगीन कलर से बना देते हैं, मोनोक्रोम हो रहा है यहाँ पे, है ना। <laughs> सो, यहाँ पे मेरे पास में एक मैग्नेट है, ठीक है, ये नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में ऐसे अलाइन है, मैंने ऐसे रख दी इसको, मान लो, ठीक है, चलो मैंने मान लिया यहाँ तक, है ना। तो हुआ क्या यहाँ पे, हुआ क्या कि यहाँ पे मैंने एक मैग्नेट रखी, यहाँ पे जो भी मैग्नेटिक मटेरियल रखा वो इधर अट्रैक्ट हुआ, रिपेल हुआ, वो उससे मेरे को कोई लेना देना नहीं, फोर्स एग्जर्ट किया, ठीक है, फोर्स एग्जर्ट किया। तो यहाँ पे बेसिकली हो क्या रहा है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस और मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है या फिर ये क्या बताती है हमें, कोई भी मैग्नेट या फिर कोई भी मैग्नेटिक मटेरियल जो मैग्नेटिक Magnetism या फिर मैग्नेटिक इफेक्ट शो करता है, वो अपने आसपास एक मैग्नेटिक ऑरा क्रिएट करता है या फिर एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करता है। जो भी मैग्नेटिक मटेरियल उस मैग्नेटिक फील्ड और या फिर उस मैग्नेटिक ऑरा में आता है, वो मैग्नेटिक मटेरियल के ऊपर उस मैग्नेट के द्वारा या फिर उस मैग्नेट के थ्रू एक फोर्स एग्जर्ट होता है। ठीक है, मान लो एक तरीके का स्पाइडर है, बीच में स्पाइडर है और उसने वेब बना रखे है ना, वेब बना रखे, जैसे ही कोई इंसेक्ट आया उसको फटाक से ऐसे अट्रैक्ट कर लिया, फिर फटाक से खींच लिया खाने के लिए, है ना। सो ये नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में अलाइंड है मान लो, तो आ, ये मैग्नेट या फिर ये जो भी मैग्नेटिक मटेरियल है वो आपस में या फिर अपने आसपास एक ऑरा क्रिएट करेगा या फिर एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करेगा, ताकि जो भी मैग्नेटिक मटेरियल इसके अंदर आएगा या फिर इसके आसपास आएगा वो उसके ऊपर फोर्स एग्जर्ट करेगा या फिर फोर्स फील करेगा या फिर उसके ऊपर एक फोर्स फील होगा खुद उसको, है ना। और ये ये जो फोर्स है वो आप फील करना, या फिर आप बचपन में भी मैग्नेट को यूज करते थे ना, तो जैसे जैसे पास लेके जाते हो ना, तो उस मैग्नेटिक फोर्स की वैल्यू या फिर वो जो मैग्नेटिक फोर्स होता है वो बढ़ता जाता है, भले वो रिपल्शन का हो या फिर अट्रैक्शन का हो, और जैसे जैसे दूर लेके जाते हो वो मैग्नेटिक इफेक्ट भी कम होता जाता है, है ना। सो आप अपने दोस्तों के साथ आसपास में रहते हो या फिर पास पास में रहते हो तो भी आप, आपका बॉन्ड या फिर आ, आपकी दोस्ती और अच्छी होती है, जैसे जैसे दूर जाते जाते हो वैसे दोस्ती भी खत्म होती जाती है या फिर, या फिर दोस्ती भी कम होती जाती है, वापस से मिलते हो तो वापस से वैसे ही, है ना। सो इधर अगर मैंने मैग्नेटिक मटेरियल रखा और इधर रखा तो इसके और इसके फोर्स के फील होने में बहुत अंतर है, इधर ज्यादा फोर्स फील होगा और इधर कम फोर्स फील होगा। तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हम बनाए कैसे, ऐसा कैसे, ऐसा क्या बनाए कि हम बता सके कि मैंने यहाँ पे रखा तो उसके ऊपर ऐसा फोर्स फील होगा, मैं देख के बता सकता हूँ, है ना। तो देखो इसके लिए क्या हुआ कि एक थ्योरी थी या फिर एक छोटा सा अजम्पशन करना पड़ा या फिर एक छोटी सी बात माननी पड़ी हमें जो एग्जैक्ट एग्जिस्ट नहीं करती।
हमें एक मैग्नेटिक या फिर एक मोनोपोल मानना पड़ा, नॉर्थ मोनोपोल, ठीक है, या फिर ऐसा मान लो, ठीक है। यहाँ तक आई बात समझ में। तो यहाँ तक तो मुझे समझ में आया। तो यहाँ तक देखो कि नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन में ये अलाइंड है। अब मोनोपोल की थ्योरी या फिर ये मोनोपोल का क्या रोल है, तो ये समझ लो कि ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस और ये जो मैग्नेटिक फील्ड है वो एक तरीके की इमेजिनेशन है। ये हमारी सहूलियत के लिए बना रखी है कि हम रीजन बता सके कि ये क्यों एग्जर्ट फोर्स, ये फोर्स एग्जर्ट क्यों हुआ, है ना। एक्चुअल में ये ऐसे तीर या फिर अभी जो मैं बनाऊँगा आप यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, वो एक्चुअल में ऐसे दिखती नहीं है, या फिर रियल लाइफ में हमारे पास में कोई मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसे दिखती नहीं है कि आँखों से दिख रही है हमें मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, वो हमें फील होती है, है ना, या फिर उसका उसका इफेक्ट हमें फील होता है, ताकि वो उसके बेसिस पे हमने एक थ्योरी निकाल रखी है या फिर एक इमेजिनेशन वाली एक कॉन्सेप्ट निकाल रखा है मैग्नेटिक फील्ड का और मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का। और यहाँ पे जो मैं मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बनाऊँगा वो मैं आपको इस क्लास में एक्सपेरिमेंट के थ्रू भी करके बताऊँगा, है ना, जो आपके एनसीईआरटी में भी है, ठीक है। सो मोनोपोल की थ्योरी क्या है कि अगर आपको मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बनानी है, अगर आपको मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बनानी है तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस वहाँ पे बनेगी जहाँ पे, जहाँ जहाँ पे ये मैग्नेटिक मोनोपोल जाएगा, ठीक है। मान लो मैंने यहाँ से इस मोनोपोल को स्टार्ट किया तो नॉर्थ और नॉर्थ तो रिपेल करते हैं, है ना, नॉर्थ और नॉर्थ तो रिपेल करते, तो ये नॉर्थ रिपेल किया, इसको रिपेल किया तो इसके ऊपर फोर्स एक्सर्ट किया तो ये इधर चला गया, यहाँ पे आया, यहाँ पे भी रिपल्शन फील हुआ तो ये यहाँ पे आ गया। लेकिन साउथ तो अट्रैक्ट करता है ना, तो ये जाना किधर चाह रहा था, ऐसे, है ना, जाना किधर चाह रहा था ऐसे, लेकिन ये क्या करेगा, अपने पाथ से डिफ्लेक्ट होगा, मुड़ जाएगा किधर, साउथ की तरफ, ठीक है, साउथ आंटी के पास में आराम से सो रहा है। सो, ऐसा मेरे पास में मैग्नेटिक फील्ड लाइन बनी एक, ऐसे ही मेरे पास में बहुत सारी बनेगी, ऐसे बनाऊँगा, जहाँ जहाँ पे भी ये मैग्नेटिक मोनोपोल जाएगा वहाँ पे मेरे पास में ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बनेगी कुछ ऐसी सी, ठीक है। यहाँ तक आई बात समझ में। और इनकी डायरेक्शन कैसी होगी, नॉर्थ कहाँ से जा रहा है, नॉर्थ से साउथ में, तो इसकी डायरेक्शन कैसी होगी, नॉर्थ से साउथ। यहाँ तक आई बात समझ में। ये मेरे पास में होती है मैग्नेटिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, ठीक है। ये मैग्नेटिक फील्ड है और ये जो है मेरे पास में वो है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, और इनकी कुछ प्रॉपर्टीज भी होती है जो कि एग्जाम्स में बहुत पूछते हैं, वो मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का कॉन्सेप्ट तो मुझे समझ में आया कि मैग्नेटिक मोनोपोल, नॉर्थ मोनोपोल जहां जहां पे भी जाएगा वहाँ पे मुझे इस मैग्नेटिक फील्ड को बनाना या फिर वहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड होगी, ठीक है। सो यहाँ तक मुझे आई बात समझ में।
तो ये तो मेरे पास में हो गया कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या होती है और मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को बनाते कैसे। अब ध्यान से देख रहे होगे आप कि यहाँ यहाँ पे ये बहुत पास पास में और जैसे जैसे दूर दूर जा रहे हो वैसे उसका इफेक्ट कम होता जा रहा है, या फिर ये जो उनकी डिस्टेंस है वो बढ़ती जा रही है। यहाँ पे देखो ये एकदम पास पास में और दूर दूर जैसे जा रहे हो वैसे वैसे इनका इफेक्ट या फिर ये जो इनकी डिस्टेंस है वो बढ़ती जा रही है। और इस डिस्टेंस का रोल भी मैं आपको बताता हूँ, ये हमें हेल्प करता है फोर्स को फाइंड आउट करने में। जैसे जैसे डिस्टेंस पास में आएगी ना उतना ही फोर्स का इफेक्ट ज़्यादा होता जाएगा। तो देखो जितनी ज़्यादा डिस्टेंस है उतनी ये लाइंस आपस में सेपरेटेड है, तो जितनी ज़्यादा डिस्टेंस होती है उतना हमारे पास में फोर्स कम फील होता है, है ना। और जैसे जैसे पास में जाता हूँ ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस भी आपस में पास पास में आ रही है और मुझे फोर्स भी ज़्यादा फील होगा। तो जितनी ज़्यादा पास में होगी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस उतना ज़्यादा फोर्स एग्जर्ट होगा, भले रिपल्सन का हो या फिर अट्रैक्शन का हो, ठीक है। सो यहाँ तक मुझे समझ में आया। अब मोनोपोल का कॉन्सेप्ट मैं आपको बताता हूँ इस एक्सपेरिमेंट को करवाने के बाद, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं हमारे एक्सपेरिमेंट। तो अभी हमारे पास में सेटअप है। इस सेटअप में हम क्या करेंगे, बार मैग्नेट से मैं आपको ये स्ट्रक्चर बता के बना के बताऊंगा जो बुक्स में गिवन है और हमारे पास में एक्सपेरिमेंट्स में भी गिवन होता है, ठीक है। सो उसके लिए हमें चाहिए कि एक बार मैग्नेट और आयरन फिलिंग्स थोड़ी सी, है ना। अब इधर आयरन फिलिंग्स का क्या रोल है वो देखना है ना। यहाँ पे तो आपको नहीं दिख पाएगा, मैं आपको इधर से वीडियो लेके बता दूंगा। सो यहाँ पे मेरे पास में एक बार मैग्नेट है, उसको मैं रखता हूँ नीचे इसके ऊपर। देखो यहाँ पे दिख रही होगी, बार मैग्नेट को रखता हूँ नीचे और मैं इस पेपर को रखता हूँ इसके ऊपर। अब पेपर के ऊपर मैं क्या करूंगा कि आयरन फिलिंग्स को रखूंगा या फिर आयरन फिलिंग्स आयरन फिलिंग्स को ऐसे स्प्रिंकल करूंगा। स्प्रिंकल करने से क्या होगा, वो ऐसे यहाँ यहाँ पे गिरेगी और वो डायरेक्शन में अलाइन होगी किस, इन मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की। क्यों? क्योंकि वो भी अट्रैक्ट होती है या फिर वो भी फोर्स फील करती है ना इन मैग्नेट मैग्नेटिक फील्ड से, वो क्योंकि वो भी मैग्नेटिक मटेरियल है या फिर वो उनको भी मैग्नेटाइज कर सकते हैं, है ना। सो वो अट्रैक्ट होती है मैग्नेट के, है ना। सो अगर मैं उनको स्प्रिंकल करूंगा तो वो इस डायरेक्शन में अलाइन होगी क्योंकि वो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की डायरेक्शन में जाना चाहेगी ना। तो देखो अगर मैं यहाँ पे ये आयरन फिलिंग्स को ऐसे स्प्रिंकल करता हूँ, है ना, तो देखना है ना, बहुत ही अच्छा स्ट्रक्चर फॉर्म हुआ है। अभी आपको यहाँ से तो नहीं दिख पा रहा होगा लेकिन मैं देख सकता हूँ, मैं आपको यहाँ से वीडियो लेके बता दूंगा। देखो एकदम सेम टू सेम स्ट्रक्चर बना है यहाँ पे। देखो यहाँ पे एकदम पास पास में आ गए बहुत सारी आयरन फिलिंग्स और इधर जैसे जैसे दूर दूर जा रहे वैसे वैसे सेपरेट होते जा रहे हैं। और, और अगर बनाना हो तो और दूर से लेके जाएंगे, मगर पूरा तो ऐसे मतलब और आगे जैसे जैसे जाएंगे तो वैसे वैसे लूप बनता जाएगा, है ना। तो ऐसा मेरे पास में कुछ स्ट्रक्चर बना और इसकी डायरेक्शन कैसी है, ऐसी। और इधर तो डायरेक्शन मेरे पास में होगी नहीं क्योंकि आयरन फिलिंग्स थोड़ी कोई तीर बनाएगी या फिर कोई डायरेक्शन बताएगी, वो तो हमारे पास में ऐसे एक स्ट्रक्चर बना रही है जो कि इससे सिमिलर है, है ना, या फिर ऐसा ही दिखता है, ठीक है। तो ऐसा कुछ स्ट्रक्चर बना।
ये तो बार मैग्नेट से बताया, अब मैं आपको बताता हूँ हॉर्सशू मैग्नेट से। तो ये मेरे पास में एक हॉर्सशू मैग्नेट है और यहाँ पे मैंने इसको रखा नीचे और इसके ऊपर रखा पेपर। अब ऊपर क्यों नहीं रखा, क्योंकि वो सारी उसी के अट्रैक्ट हो जाती है ना, तो मुझे फील्ड लाइंस नहीं दिखती। तो हॉर्सशू मैग्नेट से कुछ ऐसा ऐसा सा स्ट्रक्चर बना है, ठीक है। और अगर मैं बहुत ही ज़्यादा आयरन फिलिंग स्प्रेड कर दूं तो वो नीचे वाली मैग्नेट भी साथ साथ में आ जाएगी। देख, ये देखो नीचे वाली मैग्नेट साथ साथ में आ रही थोड़ी थोड़ी, बाहर मैग्नेट को भी ले आते हैं, ये देखो है ना, अट्रैक्ट हो रही है नीचे से। सो, ये मेरे पास में था स्ट्रक्चर किसका, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का बताने का या फिर रियल लाइफ में देखने का कि ये एक्चुअल में बनती भी है। तो इमेजिनेशन रियल लाइफ में भी बहुत काम आती है, या फिर इमेजिनेशन से, इमेजिनेशन का रियल लाइफ में या फिर रियल लाइफ में इमेजिनेशन का भी बहुत ज़्यादा रोल होता है, है ना। सो, अब मैं आपको बताता हूँ कि ये मोनोपोल का क्या कॉन्सेप्ट होता है और ये इसके अंदर मैग्नेट के अंदर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसे बनेगी, है ना। मैग्नेटिक, मैग्नेट के बाहर तो हमने मोनोपोल लेके बना दिया कि नॉर्थ से साउथ जाएगी, अंदर कैसे बनेगी वो देखना। सो, ये मैग्नेटिक, मैग्नेटिक इफेक्ट या फिर ये जो परमानेंट मैग्नेट्स होती है वो कैसे बनती है, या फिर इनका अंदर का स्ट्रक्चर या फिर इनके अंदर जो Magnetism आता है वो कैसे आता है। इसमें क्या होता है, सबसे पहले आप समझ लो कि ऐसे ऐसे कुछ अलाइनमेंट्स होते हैं, या फिर इनके जो एटम्स के अंदर जो होता है स्पिन, वो आप इलेवेंथ क्लास में पढ़ोगे, इलेक्ट्रॉन्स की जो स्पिन होती है वो कैंसिल आउट नहीं होती है और वो एक डायरेक्शन में या फिर आ, किसी किसी मटेरियल्स में वो एक डायरेक्शन में अलाइन हो जाती है, तो वो Magnetism शो करते हैं। तो इधर मान लो ऐसे कुछ अलाइन है तो नॉर्थ से साउथ इधर जा रहा है, तो अंदर क्या होगा, ये जो लाइंस है वो इधर से इधर जाएगी। तो अगर देखो मैंने इस मैग्नेट को हाफ भी कर दिया या फिर इसको बीच में से काट भी दिया, तो आप ऐसा सोच रहे होगे कि इधर ये साउथ अलग हो गया है नॉर्थ अलग हो गया। नहीं, देखो एरोस तो अभी भी इस डायरेक्शन में पॉइंट कर रहे हैं ना, तो यहाँ पे अगर मैंने इसको हाफ किया, भले ही एटम्स की क्वांटिटी कम हो गई, एरोस की क्वांटिटी कम हो गई, इसका मैग्नेटिक इफेक्ट कम हो गया, लेकिन मैग्नेटिक इफेक्ट वैसा का वैसा ही रहेगा। ये साउथ बन जाएगा और ये बन जाएगा नॉर्थ।
ठीक है, यहाँ तक आई बात समझ में। अब आप ऐसा भी सोच रहे होगे कि ये मोनोपोल का क्या कॉन्सेप्ट है, मोनोपोल तो एग्जिस्ट कर ही नहीं सकता भाई, कितने टुकड़ों में काटो वो तो एटम तक मेरे पास में ऐसा स्ट्रक्चर बन जाएगा ना। तो मैग्नेटिक मोनोपोल का एक इमेजिनरी कॉन्सेप्ट है, है ना, वो मैग्नेटिक मोनोपोल एग्जिस्ट नहीं करता, वो हमारे पास में एक थियोरी है इमेजिनरी, ताकि हम फील्ड लाइंस बना सके, है ना, ताकि हम उसका इफेक्ट बता सके। वो मैग्नेटिक मोनोपोल एक इमेजिनेबल थ्योरी है, है ना, या फिर वो नॉर्थ मोनोपोल, ठीक है। सो मोनोपोल एग्जिस्ट नहीं करता, हमेशा मेरे पास में ये मैग्नेट दो पोल की होगी, या फिर मैग्नेटिक मटेरियल्स के पास में दो पोल होते हैं, हमेशा साथ में आपस में चलते हैं, ठीक है। सो ये मेरे पास में कुछ स्ट्रक्चर आया। अब मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज लिख लेते हैं इन मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की, या फिर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की कुछ प्रॉपर्टीज लिख लेते हैं जो कि एग्जाम्स में बहुत पूछी जाती है, और अगले लेक्चर में हम कंटिन्यू करेंगे करंट का मैग्नेटिक इफेक्ट, इफेक्ट चालू करेंगे, है ना, मतलब करंट का मैग्नेटिक इफेक्ट चालू करेंगे, ठीक है। तो अग-, अभी हम इस लेक्चर को रैप अप करते हैं किसके साथ में, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की प्रॉपर्टीज के साथ में। चलो सबसे पहले तो हम बार मैग्नेट से मैग्नेटिक फील्ड लाइन बना लेते हैं। ये मतलब एक, अ, समझ लो ऐसे कि फंडामेंटल स्ट्रक्चर, या फिर एक ऐसा समझ लो कि, अ, म्यूजियम में जो एकदम आइडियल स्ट्रक्चर नहीं बना रखे होते वैसा है बार मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। मतलब सबसे सिंपल स्ट्रक्चर है और सबसे इंपॉर्टेंट या फिर सबसे नॉर्मल ऐसा, अ, फंडामेंटल या, या फिर बेसिक अगर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बनानी हो या फिर बतानी हो तो ऐसे बता सकते हो, इससे बता सकते हो, ठीक है। सो ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस नॉर्थ से जाएगी साउथ पे जाए, नॉर्थ से निकलेगी और साउथ पे जाएगी, ऐसे ऐसे कुछ, है ना। तो पहले फील्ड लाइंस बना लेते हैं अपन, ऐसी कुछ डायरेक्शन होगी, ठीक है। यहाँ तक आई, और भी बहुत सारी होगी, ऐसे ऐसे बना सकते हैं हम, और भी ऐसे ऐसे निकाल सकते हैं, ठीक है। अब प्रॉपर्टीज लिख लेते हैं हम इन मैग्नेटिक फील्ड लाइन की। सबसे पहली प्रॉपर्टी है कि they originate from north and goes into south. And नहीं होती, गोज इनटू साउथ। एंड कहां पे होती, वापस से नॉर्थ की तरफ ही निकल जाती, इधर से अंदर ऐसे, है ना। यहां तक आई बात समझ में। Uh, they originate from north and goes into south pole. और second, they are more closer to each other near pole and get separated out या फिर गेट सेपरेटेड आउट या फिर increase, get the distance between them increases, get separated out, um, as we move away from the poles. This, this signifies the strength of the magnetic field या फिर strength of the magnetic field lines, the strength of the magnetic field, है ना। जितना ज्यादा पास में होगा उतने ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ होगी। और थर्ड मान लो, अ, थर्ड और लिखते हैं हम, they form close loop. Close loop, close loop बनाते एंड नहीं होती है ना, यहाँ से चलेगी वापस से साउथ से अंदर जाके नॉर्थ से निकल जाएगी, है ना। सो ऐसी क्लोज लूप फॉर्म करती है। और फोर्थ है मेरे पास में कि they never intersect each other, they never intersect each other मतलब ये फील्ड लाइंस आपस में इंटरसेक्ट नहीं कर सकती। ऐसे मान लो ये स्ट्रक्चर ऐसा हो गया और ये ऐसे नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि इसके, इसके मेरे पास में दो रीजन है। देखो इसके रीजन ये है कि, अ, मेरे पास में यहाँ पे मान लो, अ, नॉर्थ पोल रखा होता मैंने, या फिर कोई भी मैग्नेट रखी होती। देखो, अ, फील्ड लाइंस मेरे को क्या बता रही है कि अगर मैंने नॉर्थ पोल रखा होता मोनोपोल तो वो उस डायरेक्शन में जाता, है ना। तो यहाँ पे अगर मैंने नॉर्थ पोल रखा, अ, ऐसा समझ लो फील्ड लाइंस भी एक तरीके का नॉर्थ पोल ही है। मैंने नॉर्थ पोल का ले, नॉर्थ पोल को ही उधर से लेके गया था ना, तो वो उधर नॉर्थ से साउथ गया था, है ना। तो ये मान लो नॉर्थ पोल ही है, मैग्नेटिक नॉर्थ मोनोपोल, है ना। तो अगर मैंने यहाँ पे भी नॉर्थ पोल रखा, यहाँ पे भी नॉर्थ पोल रखा, तो ये नॉर्थ पोल आपस में अट्रैक्ट तो हो ही नहीं सकता, या फिर आपस में कोलाइड तो हो ही नहीं सकता ना। ये एकदम ऐसे इसको कोई फोर्स तो लगा नहीं रहा, मैं फोर्स लगा के उनको एक आपस में चिपका सकता हूँ, बिना फोर्स के ये आपस में अट्रैक्ट कैसे होंगे? दोनों नॉर्थ पोल है ना, तो ये आपस में अट्रैक्ट हो ही नहीं सकते। तो ये फील्ड लाइंस भी आपस में अट्रैक्ट नहीं हो सकती या फिर आपस में इंटरसेक्ट नहीं कर सकती। ये एक रीजन है। एक और रीजन देखो, कि the direction of magnetic field lines at a point, यहाँ पे मेरे पास में एक पॉइंट बनाया मैंने, तो यहाँ पे so the direction of magnetic field lines या फिर कोई भी पॉइंट पे अगर मैं मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को पॉइंट करता हूँ तो इसकी ये जो डायरेक्शन है, ये जो टेंजेंट है ना, ये जो बनता है वो मुझे बताएगा कि किस डायरेक्शन में उसके ऊपर फोर्स फील होगा। अगर यहाँ पे मैं रखता हूँ ऑब्जेक्ट को तो इधर टेंजेंट कैसे बना, ऐसे, तो ये फोर्स कहाँ पे जाएगा, ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास में अगर मैंने ऑब्जेक्ट रखा है, ऐसे इंटरसेक्ट किया, तो फिर फोर्स की डायरेक्शन इधर जाएगी, फोर्स की डायरेक्शन इधर जाएगी। <laughs> वो मैग्नेटिक मटेरियल कहाँ पे जाएगा, इधर से भी खींच रहा है, इधर से भी खींच रहा है, है ना। तो ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता। पहला रीजन भी वैलिड है, दूसरा रीजन भी वैलिड है, तो दो रीजन हो गए मेरे पास में। They never intersect each other as, और इफ दे डू, अगर, अ, वो करते हैं तो there will be two direction of magnetic field line at a single point which is not possible, ठीक है। सो ये मेरे पास में एक मैग-, अ, एक रीजन और हुआ, ठीक है। तो ये सारे मेजर मेजर रीजन है मेरे पास में मैग्नेटिक इफेक्ट के या फिर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के, ठीक है। सो यहाँ तक आई बात समझ में। तो ये था मेरे पास में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के ऊपर एक लेक्चर या फिर एक मैग्नेटिक, अ, फील्ड और मैग्नेटिज्म पे एक लेक्चर, है ना। सो अगले लेक्चर में हम ऑर्स्टेड एक्सपेरिमेंट करेंगे, उसमें बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें या फिर एक, एक और एस्पेक्ट है मैग्नेटिज्म का, है ना, जो electricity से हमें दिखता है, है ना। और एक और राज की बात बताता हूँ मैं आपको कि ये जो मैग्नेटिक बार मैग्नेट के अंदर होता है या फिर बार मैग्नेट, अ, जो परमानेंट मैग्नेट होती है जिनको हम electricity देके मैग्नेटाइज, अ, या फिर एक अलग से electricity देके मैग्नेटाइज नहीं करना पड़ता, वो परमानेंटली मैग्नेटिक, मैग्नेटिक, अ, मटेरियल या फिर मैग्नेटिज्म शो करती है, उनके अंदर भी एक electricity का ही रोल होता है या फिर electricity ही रोल प्ले कर रही होती है एक तरीके से, एक तरीके से, है ना। सो, um, ये हमारे पास में एक लेक्चर हुआ। अगले लेक्चर में हम ऑर्स्टेड एक्सपेरिमेंट कंप्लीट करेंगे और देखेंगे कि अलग-अलग मटेरियल से या फिर अलग-अलग, अ, स्ट्रक्चर से करंट कैरिंग कंडक्टर के कैसे कैसी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बनती है, ठीक है। सो तब तक के लिए अब हम चलते हैं, पढ़ाई करते रहो, एग्जाम्स बहुत पास में है, क्वेश्चन प्रैक्टिसिंग भी करते रहो, इसमें कोई न्यूमेरिकल नहीं है फॉर्चुनेटली, तो भी क्वेश्चन प्रैक्टिसिंग करनी है इस लेक्चर में से या फिर सॉरी इस चैप्टर में से बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आते हैं, वो हम आगे कवर अप करते रहेंगे। एक क्वेश्चन तो आगे मोटर वाला और ये जो, अ, जनरेटर वाला होता है ना, उसमें से तो पक्का आता ही आता है, है ना। सो यहाँ पे मेरे पास में इस लेक्चर को रैप अप करते हैं, अगले लेक्चर में मिलते हैं, तब तक लेक्चर 2 जिसमें हम ऑर्स्टेड एक्सपेरिमेंट कंप्लीट करेंगे, ठीक है। सो तब तक के लिए बाय बाय।